दोस्तो जानवरों के समराज में गति की अलग अलग डिगरी वाले विभिन परकार की परजातियां सामिल हैं लेकिन कि आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे तीज दोड़ने वाले जमीनी जानवर कौन है तो दोस्तो आपके ग्यान को बढ़ाने के लिए आज में इस वीडियो में आपको दुनिया के ऐसे ही दस सबसे तीज दोड़ने वाले जमीनी जानवर के बारें बताऊंगा आपको बता दे कि इनमें से कुछ जानवर तो ऐसे हैं कि भी एक कार के स्पीड जितना तेज दोड़ते हैं और नमबर एक की स्पीड तो बिजली के करेंट से भी तेज है साध इसकी स्पीड जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे तो दोश्तों बने रएंगे इस वीडियो के अंद तक तो आईए बिनादेर की हुए जानते हैं दुनिया के उन्दस सबसे तीज दोड़ने वाले जमीनी जानवर के बारे में काली और सफे धारियों वाला जेबरा दुनिया के सबसे तीज दोड़ने वाले जमीनी जानवर में से एक है लोग इने जाजातर गदो जैसा मासुम मानते हैं लेकिन यह ऐसा जानवर नई है जब इने सिकारियों से बचना होता है या अफरिकी सावाना में यात्रा करनी होती है तो यह जेबरा बहुत तेज गती से दोड़ने में माहिर होते हैं और ये अपनी इस तेज गती का इस्तमाल जायातर सेर, चीता और लकट बग्गे जैसे सिकारियों से बसने के लिए करते हैं अब बात करें इनकी टाप स्पीड की तो ये 64 किलिम्टर पर ती घंटे के रफ्तार से दोर सकते हैं और आपको बधा दें कि जिवरा में तेज दोरने का यागूर बचपन से ही होता है जब जेवरा के बच्चे जन्व लेते हैं तो लोगबग चौबच घंटे बाद ही दोरना सुरू कर देते हैं तो दोस्तों क्या आप आज से पहले जेबरा के इस गति कोसर के बारे में जानते थे हमें कोमेंट करके जरूर बताएगा नम्मर नाइन ग्रिहाउन डॉग दोस्तों ग्रिहाउन डॉग एक पालतू कुत्तों की पढ़ जाती है जो बहुत ही फूर्तिले होते हैं और फूर्टुले होने के साथ साथ ये जमीन पर दोरने वाले सबसे 30 जानौरों में से एक हैं प्राचीन समय में इन कुत्कों की गति केकार रट इनका उपयोग खरगोस, लोमडी और हिरन जैसे जानौर का सिकार करने के लिए किया जाता था बात करें इनकी टाप स्पीड की तो ग्रिहाउन डॉग हावा को चीरते हुए 20 किलिमेटर पर तिघंटे की रातार से दोर सकते हैं और इतनी तेज गति से दोरने में इनकी मसल्स और सरीर और मजबूत पैर इनकी अहम भूमिका निभाते हैं और बता दें कि ग्रिहाउन डॉग अगर किसी के पीछे पर जाए तो उसका बचना उतना है मुश्किल होता है जितना सेर के पंगुश से बचना मुश्किल होता है इनकी इनीक खुबियों के कारण अब कई लोग इन्हें अपने घर में पालतू जानौर की तरह भी रखते हैं और दोस्तों आपकी जानकारे के लिए बता दें कि दुनिया में पाया जाने वाले कुट्तों की पर जाती में ग्रिहाउन डॉग दुनिया के सबसे 30 दौरने वाले कुट्तों में से एक है जो 72 कि लिमटेट पर तिघंटे कि रखतार से दोड़कर अपने सिकार पर हमला कर स करता है और इसकी यगति इनकी सिकार रणीती जैसे सिकार को पीछा करने और पकड़ने में मत्पूर भूमिका निभाती है और यह कुट्ते अपनी स्टाप स्पीड का उपयोग करके मिरिग और अन्ल खूर वाले जानरों को असानी से नीचे गिरा सकते हैं और इन्हें ठका होती है और इनकी आखी इतनी भयानक होती है कि इने देखकर किसी के भी पसीने छुड़ जाएंगे अफ्रिकी जंगली कुट्तों से जंगली जानर तो ढड़ते हैं उनके साथ ही इनसान भी बहुत ज्यादा ड़ते हैं क्योंकि यह जुन में बहुत ही आक्रमरता से सिकार कर करते हैं कई बार तो यह कुट जंगली भैसों पर भी हास साफ कर देते हैं और मौका मिलने पर तेजी से दोड़का दूसरी जानर का सिकार भी छिल लेते हैं जानरों के खिलाप इनकी पूरा गुंड़ा गड़ी चलती है नमबर सेवन लायन दोस्तों सेर के बारे में तो हम कि पर ऄते हैं वो अपनी ताक आउर सिकर कोसल के लिए लेकिन बेचारे जंगल के राजा को सिकार करने के लिए इतने पापड़ कोष़ हो यह कोई नहीं समझता हैap 80 किलियोंटर परती घंटे की रतार से दोड़ सकते हैं लेकिन इनकी ये तेज गती लंबी दूरी तक कायम नहीं रहती केवल कुछी दूरी तक ये अपने सिकार का पीछा करने में सच्चम होते हैं इसलिए हमला करते से में उनका अपने सिकार के करीब होना बहुत जरूरी होता है यदि एक बार उनकी गती कम हो जाए तो समझ लिजिए कि उनका काम खराब हो जाता है और फिर सिकार उनके हाथ आने से बच जाते हैं और हमले में यही थोड़ी से दूरी उन्हें भूखा मने पर मजबूर कर देती हैं और कई बार ऐसा होता है कि इनकी अच्छी स्पीट के बाद भी सिकार इनकी किस्मक में नहीं होता नमर 6 ब्लैक बग्ग दुनिया के सबसे 30 दर्णे वाले जमिनी जर्णों के लिष्ट में 6 नमर पर ब्लैक बग्ग का नाम आता है जो की हिरन की एक परजाती है और भारती उप माधिव के मुल निवासी भी है और अपने बिसीष्ट काले सफिद रंग और अपने 30 दर्णे की रप्तार के लिए जाने जाते हैं इस परजाती की हिरनों की रप्तार लगबख एक सेर के रप्तार के बराबर होती है जो लगबख 80 किलिमटर पर ति घंटे की रप्तार से दौर सकते हैं बात करें इनकी सारीषिस सरनचना की तो इनकी लंबे पतले पैर की बनावट इन्हें तेजगती से दौरने में सच्चम बनाते हैं और इनके सरीर की हहलका निर्माड दौरते समय खिचाओं को कम करने में काफी मदद करते हैं इनकी अत्रिक इनकी गहरी द्रिष्ट और सुनने की तीज सक्ति इन्हें दूर से सिकारियों का पता लगाने और तुरान तेजी से दौरने या भागने में बहुत मदद करते हैं नमर फाइब ब्लू विल्ड बीष्ट पुर्वी और दच्छिड अप्रिका में पह जाने वाले जंगली विल्ड बीष्ट जानवर को गुनुस के नाम से भी जाना जाता है गाय की तरह दिखने वाले जानवर दो तरह के होते हैं काला और नेला इनका रंग अकार और सिंग की सरचना अलग अलग होती है जब दोनने की बात आती है तो ये दोनों प्रकार के वाल्ड बीष्ट सेर की तरह तेज और उनसे कहीं ज़्यादा स्पीड से दोर सकते हैं बात करें इनकी टाप स्पीड की तो ये 82 से 83 किलिम्टर परती घंटे की रपतार से दोर लगा सकते हैं और ये गती इनका पीछा करने वाले सिकारी जानवर जैसे सेर चिता और लकड बग्गे जैसे सिकारियों से बसने में काफी मदद करते हैं और अपनी इस उच गती गुर्वत्ता और बड़े अकार के कारण ये अच्छी अच्छी जानवर को पीछे छोड़ देते हैं अगर बात तेज दोड़ने की हो और उसमें किसी घोड़ी का नाम ना है तो ये पूरी अच्छो समुदाय के लिए सर्मनाग बात होगी लेकिन ऐसा नहीं क्वाटर हर्स अपने अच्छ समुदाय और अपने लोगों का नाम और समान बचाते हुए दुनिया के सबसे तीज दोड़ने वाले जमेनी जानवर की सुची में चोथे अस्थान पर हैं क्वाटर हर्स संग्यूत राज अमेरिका में सबसे लोगप्री घोड़ों की नसलों में से एक हैं जिसे आमतर पर रेसिंग और हर्स सो में देखा जाता है चोटे कद और मसस मजबूत सरीर वाले ये क्वाटर हर्स 84 से 88 किलिंटर परति घंटे के रतार से दोड़ने में सच्छा मोते हैं और ये अपने इसी तेज स्पीड के लिए लोगों के बीच काफी फेमस हैं क्वाटर हर्स 30 तो दोड़ी सकते हैं लेकिन वे छोटी दूरी के लिए दोड़ सकते हैं वे लंबे रूट के लिए नहीं बने होते हैं जी हां दोस्तों अगर वे रेस में उतर जाएं तो उन्हें हराना उतना ही मुश्किल है जितना पचास्वा मंजीर से गिर कर किसी की जान बचाना होता है सबसे 30 दोरने वाले जानौरों की लिष्ट में इस प्रिंग बाग का नाम तीसरे नमर पर आता है दोस्तों इस प्रिंग भाग भी हीरन की एक परजाती का नाम है जो की अपरिका में पाय जाता है और यह दोरते समय सब के बाप होते हैं यदि कोई जानौर इनका पीछा करता ह है तो संभावता वे उसे तड़ा कर ठका देते हैं और ठका कर उसे मार डालते हैं इस पर जाती के ही रन 88 किलिम्टर पर ते घंटे की रतार से दोरने में सच्छा हम होते हैं साथी ये स्प्रिंग भाग लंबी छलांग लगाने भी मायर होते हैं वो भी कोई ऐसी वैसी चलांग नहीं लगबग 6 फिट लंबी चलांग लगाते हैं और ये इतने 30 गती से दोरते हैं जैसे इन्हें पकड़ना तीज रतार से दोरती कार को पकड़ने जैसा हो और जब इन्हें अपने सिकारियों से खत्रा होता है तब ये अपने स्पीट का उप्योग सिकारियों से बसने के लिए भी करते हैं जिससे सिकारे के लिए इनको पकड़ना अधिक चुनाती पूर हो जाता है नम्म दुनिया के दूसरे सबसे 30 दौने वाले जमीनी जानवर है और कानाडा से कलिफोर्निया तक पाया जाने वाले प्रॉंग हॉर्ण पस्चिमी गुलार्द का सबसे 30 जानवर है और इन हिरनों की सबसे खास बात यह है यह कई अन्य जानवर की तरह न केवल कम दूरी में ठख जाते हैं बलकि लंबी रेस का घोड़ा बनकर भी सामने आते हैं बात करें की डाप स्पीड की तो प्रॉंग हॉर्न अन्ठानवे किलिमेटर पर तिघंटे की रप्तार से दौर लगा सकते हैं और इनके इस तेज दौरने की पीछे का एक अही कारण होता है गातक सिकार्यों से अपना जान बचाना और यह अपनी स्पीड से अपनी जान बचाने में सफल भी हो जाते हैं नम्मर वन चीटा अब बात करें दुनिया के सबसे तेज दौरने वाले जानवर की तो जमीन पर दौरने वाले दौरने के सबसे तीज जानवर की ट्राप ही चीटा को जाता है क्यूंकि चीटा 120 किलिमेटर पर तिघंटे की रप्तार से दौरते हैं चीता एक फूरतीले जानवर हैं जो सिकार करते वक्त अपनी रप्तार को 0-120 km पर ते घंटे की रप्तार में बदलने में सिर्फ तीन ही सिकेंड लगाते हैं और दौरते समय चीता जमीन पर कम और हावा में जादा नजराते हैं और इनके तीज दौरने के पीछे का कारण इनका पतला सरीर होता है इस वज़े से इनकी अधिक उर्जा बजन उठाने में नहीं बलकि दौरने में खर्च होती है लेकिन सबसे दुखत बात यह है कि सबसे तीज दौरने वाले जानवर के परजाती एक रिगिस्तानी परजाती बन गई है जिसे बचाने के तैयारी जोर सोर से चल रही है तो दोस्तों यह थे दुनिया के सबसे तीज दौरने वाले जमीनी जानवर आपको सबसे खौपना कौन लगा हमें कॉमेंट करके बताए और ऐसे लेटिस्ट वीडियो हर रोज देखने के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा